So good evening friends, welcome to my channel EDWARD's WING and JKSSB finance account assistant के एडमिट कार्ड जो है वो सुबह रिलीज़ हो गए हैं। लेकिन काफ़ी सारे बच्चे हैं जिनको अपनी ईमेल आईडी जो है वो भूल गई है कि कौन सी ईमेल आईडी से जो है उन्होंने बनाई हुई थी ईमेल आईडी जिससे लॉगिन करना था। और कई बच्चे हैं जिनको ईमेल आईडी याद है लेकिन अपना पासवर्ड जो है वो भूल गए हैं। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे जो बच्चे भूल गए कि कौन सी ईमेल आईडी डाली थी तो वो कैसे जो है अपनी ईमेल आईडी जो है उसको रिकवर कर सकते हैं। और जिनको पासवर्ड भूल गया है, अगर ईमेल आईडी याद है तो पासवर्ड तो आपको मिल ही जाएगा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर आपको ईमेल आईडी भूल गई कि कौन सी डाली थी तो वो ईमेल आईडी कैसे आपको निकालनी है ये भी मैं आपको बता दूंगा। लेकिन एक शर्त जो है ज़रूर रहेगी कि जो बच्चे जिनको भी ईमेल आईडी अपनी रिकवर करनी है वो ईमेल आईडी आपके फ़ोन में खुली होनी ज़रूर चाहिए। आपको आपकी फ़ोन में अगर तीन चार आइडियाँ हैं, चार पांच आइडियाँ हैं, उसमें से आपको अगर भूल गई है कि कौन सी आईडी डाली थी वो चीज़ आपको पता चल जाएगी, लेकिन वो आपके फ़ोन में चीज़ वो आईडी जो है वो खुली होनी चाहिए एटलीस्ट, क्योंकि पासवर्ड के लिए वहीं पर आपको रिकवरी आएगी। तो जिसकी ईमेल आईडी इनएक्टिव हो चुकी है या फिर किसी और की ईमेल आईडी आपने डाल रखी थी, उन बच्चों के लिए जो है ये मेथड काम नहीं करेगा। उनको जो है एक फिर अलग चीज़ जो है वो करनी पड़ेगी, वो भी आपको लास्ट में लास्ट में बताऊंगा वीडियो के। तो अभी फ़िलहाल जो है हम देखते हैं जिन जिनको भूल चुकी है कि कौन सी ईमेल आईडी उन्होंने लॉगिन की थी उनको क्या करना है। ठीक है, आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आप लोगों को JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है एंड यहाँ पर जब आप नीचे आओगे, देखिए एडमिट कार्ड का जो लिंक है वहाँ पर अभी आपको नहीं जाना है, आपको ईमेल आईडी रिकवर करनी है। तो उसके लिए जो है आपको आ, सबसे लास्ट के लिंक में जाना पड़ेगा। यहीं पर अप्लाई के लिए जो ऑप्शन आता है आपको वहाँ पर जाना है। तो यहाँ पर अप्लाई के लिए जो है आप जब देखेंगे तो यहाँ पर एडवर्टीज़मेंट नंबर आपको ढूंढना है। आर्काइव ओपनिंग जो है इसको ओपन कीजिएगा, यहाँ पर आपको आपका नोटिफिकेशन मिल जाएगा जिसमें आपका फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का जो है वो एग्ज़ाम है और वो नोटिफिकेशन आपका है ज़ीरो फोर ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी। ठीक है, ज़ीरो फोर ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी है। इसके आगे व्यू एप्लीकेशन है, वहाँ पर जाकर जो है आपको क्लिक करना है और उसके बाद जो है आपके पास ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर ईमेल आईडी पासवर्ड आपसे मांगा गया है, लेकिन शर्त यह है कि बात अब यह है कि आपको तो अपनी याद ही नहीं है कि ईमेल आईडी कौन सी डाली थी। आपकी चार पांच ईमेल आईडी जो है वो लॉगिन है और कईयों को ईमेल आईडी पता है लेकिन पासवर्ड नहीं पता है। ठीक है, आइए क्या करना है, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी नहीं पता है तो फॉरगेट योर पासवर्ड करना है और फॉरगेट योर पासवर्ड जब आप इसको क्लिक करेंगे तो उसके बाद आपको ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगी। ठीक है, अब करना क्या है कि आपको पता ही नहीं है कि कौन सी ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया है, तो आपके फ़ोन में जितनी ईमेल आईडी है हर एक ईमेल आईडी को आपने एक एक बार जो है उसे यहाँ पर डालना है। जैसे कि यहाँ पर अगर मैं डालता हूँ, सॉरी, देखिए यहाँ पर अगर मैं अपनी ईमेल आईडी डालता हूँ, सॉरी यहाँ पर नीचे नहीं आ रहा है, यहाँ पर मैं वर्टिकल मोड में आया हूँ, आ गया हूँ, ठीक है, वहाँ पर नहीं हो रहा। देखिए क्या करना है, आपने ईमेल आईडी है, यहाँ पर ईमेल आईडी जो आप डालिए, मान लीजिए आपकी आ, ये ईमेल आईडी थी, ये पहली ईमेल आईडी है जो आपके फ़ोन में लॉगिन है, आप इसको डालिए एंड इसके ऊपर अगर आपने इससे रजिस्ट्रेशन नहीं की होगी तो आपको सीधा सीधा आ जाएगा कि आपकी इनवैलिड ईमेल आईडी है जो कि आपकी JKSSB के साथ रजिस्टर्ड नहीं है। जैसे कि मैं कोई भी डालता हूँ, अगर टी जेंटलमैन आई पी करके, ठीक है, ये कोई भी मैंने आईडी डाल दी है, ये मैं जब डालूँगा तो यहाँ पर देखिए आप इनवैलिड आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर इनवैलिड ईमेल आईडी आ रही है, यानी ये आईडी जो है आपकी इसके साथ आपने रजिस्ट्रेशन नहीं की है। फिर आप अपनी दूसरी ईमेल आईडी डालेंगे, मान लीजिए कोई दूसरी ईमेल आईडी है, ये है, इसको जब मैं डालूँगा तो अगेन मुझे फिर ईमेल इनवैलिड आएगा और मुझे पता चल जाएगा कि ये मेरी आईडी जो है वो भी इससे भी मेरी लॉगिन नहीं हुई है। उसके बाद मैं नेक्स्ट ईमेल आईडी अगर डालूँगा, जो अब सही ईमेल आईडी है मैं उसको डालने वाला हूँ। आप भी ऐसे एक एक करके अपनी सही ईमेल आईडी पर ज़रूर आ जाएंगे। तो डालते हैं अपनी सही ईमेल आईडी। तो यहाँ पर मैंने अब सही वाली ईमेल आईडी डाल दी है। आप भी जब एक दो बार गलत भी पड़ेगी तो तीसरी बार आपकी जो सही मेल ईमेल आईडी होगी उसका नंबर तो आएगा आएगा, ठीक है। उसके बाद सही ईमेल आईडी डाल के आपको सेव एंड कंटिन्यू कर देना है, ओके। देखिए फिर अगर आपने सही ईमेल आईडी डाली होगी तो फिर आपको इनवैलिड ईमेल नहीं आएगी, फिर आपको ये मैसेज आएगा कि your new password sent to your email ID, ठीक है। और इसके बाद क्या करना है, आपकी जो ईमेल आईडी है जो आपने डाली है फ़ोन में खुली होनी बड़ी ज़रूरी है, जैसा मैंने आपको बोला है। उसके ऊपर जो है JKSSB की तरफ से आपको एक ईमेल एड्रेस आ गया होगा, ठीक है। आइए चेक करते हैं अपनी मेल आईडी। अब मैं अपने ईमेल एड्रेस पर जाऊंगा और यहाँ पर देख सकते हैं आपको मुझे अपना पासवर्ड जो है वो आ गया है यहाँ पर, ठीक है। पासवर्ड जो है आ गया है, इसको मैं खोलूँगा तो नहीं क्योंकि थोड़ी प्राइवेसी का इशू रहता है, आपको पता है। लेकिन यहाँ पर जाकर जो है आप अपना पासवर्ड देखेंगे और जिस ईमेल आईडी को डालकर आप, आपको ये मैसेज आया था वही आपकी ईमेल आईडी है। It means उसी को डालना है। पासवर्ड आपको यहाँ पर मिलेगा, ये पासवर्ड यहाँ से कॉपी करके आप पेस्ट कीजिए, आपकी आईडी जो है वो लॉगिन हो जाएगी। और जिन बच्चों को पासवर्ड भूल गया है उनको भी सेम प्रोसीजर करना है, आपको अपनी ईमेल डालनी है, पासवर्ड आपको यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ से पासवर्ड जो है उसको कॉपी करके आप वहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आखिरी बच जाती है कि जिन बच्चों को अब है कि जिन बच्चों को बिल्कुल भूल गया है, उनका ईमेल आईडी जो डाली थी वो एक्टिव भी नहीं है, उन बच्चों को क्या करना है, तो उन बच्चों को फिर इस मोड पर आपको कोई नहीं मिल सकती, या तो फिर आप डिपेंडेंट हो सकते हैं कि JKSSB आपको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो है आपकी एप्लीकेशन आईडी जो है वो भेज दे, लेकिन वो होगा या नहीं होगा इसके लिए आपको पता नहीं है। तो आपको जो है एसएसबी के ऑफिस में जाकर फिर जो है रिप्रेजेंटेशन जो है उनको जल्द से जल्द देनी है, ठीक है। तो रिप्रेजेंटेशन आपको देनी है और बहुत जल्दी देनी है, क्योंकि पता नहीं होगा बाद में एक्सेप्ट करेंगे या ना करेंगे। तो रिप्रेजेंटेशन जो है आपको जितना जल्दी हो सके, जितना जल्दी, मैं कहता हूँ जम्मू या उसके आसपास के बंदे आज ही जाकर जो है ऑफलाइन रिप्रेजेंटेशन दीजिए। देखिए ईमेल करोगे तो कोई नहीं सुनेगा, ऑफलाइन रिप्रेजेंटेशन जाके दीजिए, लेटर लिखिए, वहाँ पर अपना इशू बताइए और वो आपको अपनी आपकी email ID and password recover करके देंगे। वहाँ पर उनके पास सिस्टम है सारा, नहीं तो वो आपके रजिस्टर फ़ोन नंबर पर भी आपको जो है वहाँ से सेंड करवा देंगे आपका जो भी एप्लीकेशन आईडी रहेगी, ठीक है। तो ये ये तरीके हैं जो कि आप लगा सकते हैं, इसके अलावा कोई पॉसिबल तरीका जो वो नहीं है। इन्हीं के बीच में से जाइए और आपको जो है आपका रूट मिल जाएगा, ठीक है। Thank you for watching this video, thank you, have a nice day.